हलो एबरिबड़ी, वेलकम टू रोई जिद्वे, रोई जिद्वे यूटीब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है, अभी रंदन है, वेल, आज का ये वीडियो वर्प की फॉर्म से संबन देते हैं, वर्प की कौन-कौन सी अवस्थाएं होती हैं, कितनी होती हैं, और आखिर उन वर्प की अवस्थाओं में, उन वर्प की फॉर्म्स में, क्या रहस्य, क्या सीक्रेट छुपा हुआ है, इस बास से, इस तत्थ से, इस अधबुत तत्थ से, आजम अवगत होते हैं, तो वेल, डियर स्टूडेंट्स, हम चाहते हैं, कि आप वीडियो को अंत तक वोच कीज़ेगा, देखियेगा, ताकि आप इसे बहतर समझ पाएं, यकीन कीज़ेगा, कि यदि वर्प की फॉर्म्स पर आपका कमांड हो गया, आपकी मास्ट्री हो गई, तो फिर आपके हाद से, निकलने नहीं वाली हैं, इस पॉर्टिंग एरर्स, या कॉमन एर्स, या योट्यूब चैनल के माध्याम से, जिसके बारे में आपको पता है, इसने ठाना है कि शफलता तो आपको दिल वाना ही है, किसी भी की मत, किसी भी इस्तती में, let's start, वीट्यू के स्टार्ट करते हैं, दियरिए स्टूडेंट्स, वर्प की फॉर्म से सम्बन देते हैं, जिस पर वर्ब की base form या zero form या neutral form का भी हम use कर सकते हैं कह सकते हैं यहां पर आपको यह याद रखना है कि वर्ब की जो first form है और जो वर्ब की zero form या base form है इन दोनों में इतना ही अंतर है कि यह जो base form होती है यह subject से प्रभावित नहीं होती है यानि singular subject है या है plural subject दोनों के साथ यह इसी form में इसी अवस्था में रहती है dear students यानि यहाँ पर हम singular subject के according as या yes और plural के according ऐसा कुछ नहीं लगाते हैं लेकिन जब बाद हम वर्ब की first form की करते हैं तो हमें यहाँ subject के according change करना पड़ता है वर्ब की जो first form है उसको हम present tense form भी कहते हैं वर्ब की first form को हम present tense form भी कहते हैं dear students ये भी आप समझते रहिएगा जैसे present tense जो indefinite में होते हैं उनके हिंदी वाकितन में ता है ती है जैसे अक्षर अंत में आते हैं उन में हम first form का use करते हैं यदि singular subject है तो हम as या yes लगाते हैं इसे दोतिया रूप भी कहते हैं दोतिया अवस्था भी कहा जाता है dear students है तो यहां हम past में use करेंगे इसको चर्चा करेंगे आगे जह हम tenses की बाता करेंगे इसमें और यहां देखिए का वीतरी है पिछले वीडियो में हमने वीतरी की two forms का use किया था two अवस्थाओं का completely has और have के साथ ही उस होती है present perfect sense में और दूसरा हम यूज करते हैं past participle के sense में जिसे हमने adjective की रूप में भी जाना यदि आप नहीं देख पाए हैं तो please move to your अपने उस last वीडियो पर जाईएगा जहां से इस चीज को जानकारी को आप प्राप्त कर सकते हैं यहां हम बात कर र सकता है यह अभी आपको clear ना हो लेकिन इसे आप ऐसे समझ लिजेगा कि जब हिंदी वाक्यों के अंत में रहा है रही है रहे है यह रहा था रही ती रहे थे यहां future में रहा होगा रही होगी का sense आएगा तो वह की first form में हम ing का use कर देते हैं उसी अवस्था को हम बोलते है present particip सेखल फॉर्म उसी को कहते हैं और यह हमने बताए बेस फॉर्म होती है अब इसके यूज को भी समझ लिजेगा कि जैसे पहला वह आपका बाइंड कमीस होता है बांधना तो यहां देखिए इसकी second form बांच हो गई यानि अगर आप यहां कहना चाहते हैं कि मैं बांधता हू तो यह कहेंगे हम I bind तुम बांधते हो तो हम कहेंगे you bind वह बांधता है अब वह singular है तो हो जाएगा he binds लेकिन जब हम second form की कहेंगे मैंने बांधा I bound तुमने बांधा you bound उसने बांधा he bound पांस्ट इंडेफिटेंस में S या उस का कोई फर्थ सब्जेट के अपोर्डिंग नहीं पड़ता है जो भी एस और इस की नियम है काईदे कानून है वो सिर्फ और सिर्फ प्रजेंट के साथ में हैं प्रजेंट टेंस में जितनी लिए हमारे होते हैं चाहे वो present indefinite को ले ले हैं चाहे present continuous को ले ले हम या present perfect को ले ले हम या present perfect continuous tense को ले ले हम चारों में हमको याद रखना पड़ता है किस तरीके से singular plural को mind में रखते हुए आगे हम use करते हैं अब आगे देखेगा bounce यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं कि यह जो वर्फ्स हैं जिनने हमने black मदिया हुआ है काले मदिया हुआ है इनकी second और third form second और third वम ध्यान लखिएगा second और third form बिल्कुल एक जैसी है यहाँ bounce यहाँ भी bounce यहाँ bent यहाँ bent यहाँ caught यहाँ भी caught यहाँ डग यहाँ भी डग यहाँ won यहाँ भी won तो जब ऐसी वर्फ्स हो जिनकी second और third form एक समान हो same हो बिल्कुल एक जैसी हो तो dear students ऐसी वर्फ्स को हम बोलते है आर यानि regular वर्फ्स नियमित क्रियाएं बोलते हैं क्योंकि आप देख रहे हैं second और third same है तो ऐसी वर्फ्स को जिनकी second form और third form एक समान होती है उनको regular वर्फ्स कहते हैं जब इसकी हम बात करेंगे तो हम बात TGT PGT कर लेते हैं या seated, upitet, astet, superted, junior जैसे परिच्छाओं की बात कर लेते हैं उनमें direct पूछ ले जाता है कि इनमें से कौन सी वर्फ, regular वर्फ है और समझ ले जगा कि जब ऐसा नहीं है, यानि second और third form जब समान नहीं है तो फिर उसे कहेंगे IR यानि irregular वर्फ, irregular यानि आनिमिक किरिया कैसे, जैसे blow, B-L-O-W, अब यहाँ पर देखेगा, यह जो हमारा stem वोबिल है यानि जो मुख्य वोबिल है, उस वोबिल को हमने यहाँ पर change किया हुआ है, dear students यहाँ पर जो O है, है ना, और यहाँ पर जो E है, यह हमने change कर दिया है और यहाँ पर फिर से देखेगा, O आ गया है, यानि जब second और third form अलग हों जब second और third form अलग-अलग हों, समान नहीं हों, तो ऐसी अवस्ता को हम बोलते है irregular verbs यानि आनियमित त्रिया है, इनकी second और third form अलग-अलग होंगी लेकिन यह जो हमारा mobile है इसमें, यह third वाली form में repeat कर सकता है उससे कोई problem नहीं है हमको, हना, इसी तरह देखेगे break है, तोड़ना, broke हो जाएगा यानि यह जो हमारे पास e, a थे, इनको हमने o में change कर दिया यानि जो इसका मुख्य वाविल था, वो change हो गया, यहाँ o आ गया और देखे, यहाँ पर broken, यह बने हुए है, लेकिन इससे हमने change किया हुआ है second और third form, अलग-अलग हो जाते हैं, इसलिए हम इनको क्या कहेंगे, irregular form कहेंगे हम इसको drink है, drink का first form, drink, second form, o हो गया, i को हमने a में change कर दिया और drunk, यानि i को हमने u में change कर दिया, दोनों अवस्थाएं अलग-अलग है, second और third और यह आगे आपका fourth अवस्था, drinking, तो यह हो गया आपका irregular verbs, अब आपको एक और बात याद रखनी है कि जो हमारी regular verbs होती है, regular verbs होती है, यानि कि जो second form है, वही थैड़ form है, तो एक तरीके से हमारे भाशा विदोने इसे कमजोर करिया माना है, क्योंकि यह अपने मूल वोविल को change नहीं कर रही है, stem वोविल को change नहीं कर रही है, इसलिए इनको कमजोर करिया, यानि weak verb भी कहते हैं इनको, जो weak verb है, वही regular verb है, और जो irregular verb है, वही strong verb कहलाती है, तो कभी-कभी, यह जितनी भी teaching से संबंदित exams है, उनमें direct पूछ ले जाता है, कि इनमें weak form कौन सी है, या इनमें strong verb कौन सी है, तो यह पैचानना आपको इस वीडियो को देखने के पश्चार आज आना चाहिए, कि जो regular है, वही weak form है, और जो irregular है, वही strong form होती है, dear students, तो यह बात आपको इ I am binding, है ना, वह बांद रहा है, he is binding, वह मोर रहा है, he is bending, मैं पकड़ रहा हूँ, I am catching, वह खोद रहा है, he is digging, अब यहाँ देखिएगा, डिग में G single है, लेकिन यहाँ पर हमने double किया हुआ है, यह जब हम spelling से सम्मदित समस्याओं की बात करेंगे, spelling, building की बात करेंगे, कि कै कैसे हम किसी word की spelling को समझ सके हैं, क्योंकि exam में spelling error से सम्मदित भी questions appear होते हैं, तो इससे सम्मदित एक complete अध्याय, complete chapter जो कई वीडियो को शामिल किये हुआ हुआ हुगा, हम आपके लिए present जरूर करेंगे dear student, देखते रहिएगा हमारा ये वीडियो रॉय जीक वे YouTube चैनल के मा समझा भी होगा अपने पहले के जीवन काल में, ये ऐसी वब है जिसके टीनों वस्ता है, एक समान रहती है dear student, कच, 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 और ऐसे ही कुछ और वब्स हैं जैसे, पुच, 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 है ना, इसी तरीके से, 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 इसी तरीके से, स्प्रेड, होती हैं, तो आप समझे गए होंगे, कि जिनकी से, से, समान होती है, ये वब कौन सी कटेगरी में आएंगी, रेगुलर या इरेगुलर, तो अफकोर्स, से, से, समान है, तो ये भी हमारी वब्स है, वो, रेगुलर वब बन जाती हैं dear students, तो जिनके तीनों वस्ता से होती है वो भी रेगुलर, और जिनके second और third sim होती है, वो भी रेगुलर वब होती है, तो ये था video, आज का dear students, उम्मीद हमें, हमारा ये प्रयास, छोटी सी कोशिश आपको पसंद आएगी, लेकिन हमें इतना यकीन है, I am completely sure about this one, completely confident, that ये हमारी छोटी सी कोशिश आपके जीवन में आपकी जिन्दगी में, आपके future में बहुत सारे रंग भरने के काम आएगी, बहुत सारे colors को आपके भविश में, जोड़ने में काफी help कर सकता है, हमें उम्मीद है ऐसा, तो very dear students, आज के इस video में एतना ही, एक और वीडियो, बेमिशाल, धमाकेदार, लेकर के हम बहुत आपके पास उपस्तितों के जाएगा नहीं, तब तक क्योंकि पढ़ते रहीएगा और अपने भविश को आगे बढ़ाते रहीएगा, तो well dear students, यदि आप हमारे इस video के लिए नए है, पहली पहली बार पदार पर कर रहे हैं, तो वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजएगा, मुखे भुमी का निभाते रहें, well thank you for watching this video, जैहिन जै भारत